नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा प्याज को लेकर एक बहुत बड़ी खुशखबरी सभी किसान भाइयों के लिए, क्योंकि दोस्तों प्याज में आने वाली है अब भयंकर तेज़ी। जैसे कि दोस्तों आपको पता है आयात वर्सेस निर्यात के बारे में मैं आपको इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी बताऊँगा और क्यों आएगी, किस किस कारण बस अपने हिंदुस्तान में जो प्याज में तेज़ी आएगी, क्यों किसान भाइयों के लिए बड़ी खुशखबरी है, इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी के साथ बताऊँगा। और दोस्तों मैं आपको बताऊँगा जो अब जो प्याज का भाव है इससे दोस्तों दोगुने दोगुनी स्तर पर जो प्याज का रेट है वो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको आयात निर्यात पर महत्वपूर्ण जानकारी संपूर्ण रूप से बताऊंगा। और आपसे अनुरोध है अगर आप भी हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको पता है अभी दिवालियों की छुट्टियों पर पाँच छः सात दिन के लिए जो मंडियाँ हैं वो बंद रही थीं। उसके बाद दोस्तों जो नेफेड नेफेड अपने एक हिंदुस्तान की संस्था है जो प्याज को स्टॉक करती है और स्टॉक करने के बाद जिस स्टेट में प्याज की कमताई पड़ती है वही नेफेड ही प्याज अपना भेजती है उसी स्टेट में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं नेफेड के जो स्टॉक हैं वो भी सारे के सारे खाली हो चुके हैं और नेफेड अपना जो प्याज है स्टॉक है स्टॉक भरपूर करने के लिए ताबड़तोड़ जो प्याज की खरीदारी अब करेगा। तो उसके बाद नेफेड ही दोस्तों जो प्याज अपने हिंदुस्तान का विदेशों में सप्लाई करता है। इससे पहले दोस्तों कुछ दिन पहले भारत सरकार ने आयात और निर्यात पर रोक लगा दी थी, लेकिन दोस्तों अब अपने हिंदुस्तान का जो प्याज है ये कहीं भी निर्यात किया जा सकता है। जैसे कि पिछली बार अफ़गानिस्तान का जो लाल प्याज है वो अपने हिंदुस्तान में आयात किया गया। दोस्तों इसी कारणवश जो प्याज का भाव है वो आने वाले समय में दोगुनी स्तर पर जाएगा। दोस्तों यही है किसान भाइयों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी और बहुत बड़ी अपडेट। जैसे कि दोस्तों आपको पता है अब भारत सरकार ने बोल दिया है कि किसी भी देश का प्याज अपने हिंदुस्तान में आयात नहीं किया जाएगा और अपने हिंदुस्तान का जो प्याज है वो अदर देशों में निर्यात किया जाएगा। मतलब जो व्यापारी हैं वो अब किसी देश का प्याज नहीं खरीद सकते हैं और अपने देश का जो प्याज है वो विदेशों में बेच सकते हैं। तो दोस्तों सबसे बड़ा कारण तो यही है, इसी कारण पर दोस्तों जो प्याज का भाव है वो सूत्रों के हवाले से पता चला है कि इसका जो रेट है वो दोगुने स्तर पर जा सकता है।